अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ध्यान रखिए योग्य ज़रूरी बातें, सुनिए और पढ़िए। नंबर एक, कुछ भी पढ़ने से पहले ज़ीरा खा लेने से पढ़ा हुआ याद रहता है। नंबर दो, रोज़ाना एक सेब खा लेने से इंसान बीमारी से बचा रहता है। नंबर तीन, कम सुनाई देता हो तो उंगली पर नारियल का तेल लगाकर कान में फेरो, सुनाई देने लगेगा। नंबर चार, काले अंगूर पेट की सफाई के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। नंबर पाँच, जो लोग गर्मी में कद्दू का ज़्यादा सेवन करते हैं उन्हें सुकून की नींद आती है और खून की कमी नहीं होती। नंबर छः, अगर आप दिन भर मेहनत करते हैं तो आप सुबह के टाइम बकरी का दूध पिया करें, इससे आपको थकावट नहीं होगी। नंबर सात, स्ट्रॉबेरी का जूस पीने से खून साफ रहता है। नंबर आठ, ठंडा पानी पीने से दिल की नलियां कमज़ोर हो जाती हैं और दिल के दर्द का कारण बन सकता है। नंबर नौ, गरम खाना खाने से दिल की बीमारी हो जाती है। नंबर दस, दो चम्मच शहद को एक कप पानी में डालकर सुबह शाम पीने से पुराने नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। नंबर ग्यारह, अगर आपका वज़न नहीं बढ़ रहा है तो फिर आप अखरोट, केला और सेब से बने शेक का सेवन करें, वज़न बढ़ने लगेगा। नंबर बारह, खाने के साथ कच्चा प्याज खाने से रक्तचाप नियंत्रित रहता है और नसों की ब्लॉकेज खुलने लगती है। नंबर तेरह, जवानी में जितनी ज़्यादा आलू बुखारा खाएंगे बुढ़ापे में उतनी ही शरीर में ताकत बढ़ेगी। नंबर चौदह, पानी में फिटकरी मिलाकर नहाने से पसीने की बदबू दूर हो जाती है। नंबर पंद्रह, ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल करने से गले में इन्फेक्शन हो जाता है। नंबर सोलह, पाँव का दर्द ना जा रहा है तो भैंस के दूध में खजूर डालकर पीने से दर्द खत्म हो जाएगा। नंबर सत्रह, पेट में सूजन की दिक्कत हो तो बासी मुंह अनार खाएं, सूजन खत्म हो जाएगी। नंबर अठारह, शाम को तली हुई चीज़ें खाने वाले लोग जल्द बीमार पड़ जाते हैं। नंबर उन्नीस, जो खाना खाने के बाद तुरंत सो जाता है उसको बहरेपन की बीमारी हो जाती है। नंबर बीस, सोकर उठने के बाद भी नींद आने लगे, आंखें बंद होने लगे तो जान लो आपका दिमाग कमज़ोर हो रहा है। नंबर ग्यारह, आपके शरीर में अगर आयरन की कमी है तो पोहा खाने से इसकी कमी दूर होती है। नंबर बाईस, पेट के बल सोने से कमर में दर्द होता है, क्योंकि इस तरह सोने से आपकी रीढ़ की हड्डी सामान्य आकार में नहीं रह पाती। नंबर तेईस, गले की खराश को दूर करने के लिए दो से तीन तुलसी की पत्तियों को पानी में उबाल ले और उस पानी से गरारे करें। कुछ ही समय में खराश दूर हो जाएगी। नंबर चौबीस, कभी सहारा लेकर खाना मत खाइए, जिससे सांस की बीमारी होने का खतरा रहता है। नंबर पच्चीस, रोज़ाना सुबह खाली पेट तीन से पाँच काजू खाकर ऊपर से थोड़ा सा शहद चाट चाटने से याददाश्त बढ़ती है और दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाती है। नंबर छब्बीस, खून की कमी होने लगी है तो किशमिश खाकर ऊपर से दूध पी ले। नंबर सत्ताईस, अगर आपका पेट बराबर मोटापे की तरफ बढ़ रहा है तो चीनी, सफ़ेद चावल और मैदे की बनी हुई चीज़ों से परहेज़ करें। नंबर अट्ठाईस, जिन लोगों को बलगम की दिक्कत रहती हो उनके लिए बैंगन की सब्जी बेहतरीन है।
नंबर उनतीस, सिर में खुश्की बहुत ज़्यादा हो तो दही में मुल्तानी मिट्टी मिलाकर मिक्स करके सिर पर लगाकर सिर को धो ले, सिर की खुश्की बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। नंबर तीस, सूखे धनिए के तीन चार दाने चबा लेने से उल्टी नहीं आती। नंबर इकतीस, बाल लंबे करने हैं तो सिर में सूरजमुखी का तेल की मालिश करें। नंबर बत्तीस, खीरे को रोज़ाना छिलके के समेत खाने से स्किन नरम या मुलायम हो जाती है। नंबर तैंतीस, गला ख़राब हो और आवाज़ भी बिल्कुल ना निकल रही है तो कच्चा अमरूद भुनकर खा ले, गला ठीक हो जाएगा। नंबर चौंतीस, पुदीना, अदरक और अनार के दानों को मिलाकर कूटकर उसकी चटनी बना लें और दोपहर के खाने में इस्तेमाल करें। ब्लड प्रेशर कंट्रोल और शुगर की बीमारी नहीं रहेगी। नंबर पैंतीस, ज़्यादा थूक फेंकने से शरीर में पानी की कमी हो जाती है और दिमाग कमज़ोर पड़ने लगता है। नंबर छत्तीस, रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे रंग के बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। नंबर सैंतीस, चुकंदर का रस पीने से आपका रंग कभी काला नहीं पड़ेगा। नंबर अड़तीस, शाम को खजूर खाने से हड्डियाँ कभी कमज़ोर नहीं होती। नंबर उनचालीस, शुगर के बीमारी के लिए कच्ची गोभी खाना बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। नंबर चालीस, अगर आप सोने से पहले पका हुआ अमरूद खाएंगे तो इससे डिप्रेशन कम होगा। नंबर इकतालीस, जो लोग दांतों से अपने नाखून काटते हैं उनका दिमाग कमज़ोर हो जाता है और दिमाग काम करना बंद कर देता है। नंबर बयालीस, गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पीने से गुर्दों की बीमारी नहीं होती। नंबर तिरयालीस, हफ्ते में एक बार नारियल का पानी ज़रूर पिए, इससे शरीर गोरा रहता है। नंबर चौवालीस, सुबह खाली पेट उबले हुए चने खाने से कभी याददाश्त कमज़ोर नहीं होगी। नंबर पैंतालीस, चाय का ज़्यादा सेवन करने से आपको गैस की दिक्कत हो सकती है। नंबर छियालीस, हाथों से कपड़े धोने से डिप्रेशन कम होता है। नंबर सैंतालीस, शिमला मिर्च मोटापे को कम करने में मदद करता है। नंबर अड़तालीस, गले में इन्फेक्शन हो जाए तो गुनगुने पानी में थोड़ी सी हल्दी और नमक डालकर गरारे करने से बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। उनपचास, दूध में खजूर मिलाकर पकाकर पी लो, कद लंबा हो जाएगा। नंबर पचास, पानी में अदरक उबालकर सुबह शाम पीने से जोड़ों के दर्द में आराम आ जाएगा। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे तो इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करें। ओके, फिर चलते हैं, फिर न्यू वीडियो लेकर आएंगे ऐसे ही न्यू tips के साथ। तब तक के अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.